नमस्कार, आज की इस वीडियो में मैं broccoli ki sabji की recipe शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही डिलीशियस अपने इंडियन स्टाइल में बनाएँगे मसालेदार ब्रोकली, रस्सेदार, मसालेदार, बहुत ही swadist, जिसे आप गर्मा गर्म चावल के साथ या रोटी पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखते हुए आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक का बटन प्रेस कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेंगे तो मेरी वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच जाएगी जल्दी से और आप देख पाएंगे। तो शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने एक फूल ब्रोकली का, ये 500 ग्राम का ब्रोकली का फूल है। इसके जो रफ पार्टिकल्स है, पत्ते वगैरह डंठल हटा देंगे और छोटे छोटे पीसेस इस तरीके से काट करके तैयार कर लेंगे। अब क्या करेंगे, गर्म पानी लेंगे, उसमें एक चम्मच नमक डालेंगे और उसमें ब्रोकली को डाल करके कुछ देर छोड़ दें ताकि इसमें जो धूल वगैरह है वो निकल जाए। तो अच्छे से वॉश करके इसे निकाल लेंगे। अब मसाले देख लेते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने दो चम्मच धनिया और ले लेंगे आधी चम्मच तीखी लाल मिर्च, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून आधा चम्मच जीरा पाउडर। अब यहाँ पर मैंने कढ़ाई ली है। कढ़ाई में डालेंगे चार से पाँच चम्मच तेल। तेल को गर्म होने देंगे। फिर ब्रोकली को डाल करके एक से डेढ़ मिनट के लिए पहले ब्रोकली को भून लेंगे। गैस का फ्लेम फास्ट रखिए, ब्रोकली को ज़्यादा गलाना नहीं है। और अब इसमें डाल देंगे एक कटा हुआ आलू। ये ऑप्शनल है, आप आलू डाल सकते हैं या फिर सिर्फ ब्रोकली की भी सब्जी बना सकते हैं। थोड़ी देर भून करके इसे एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। जैसा कि मैंने बताया, बहुत ज़्यादा ब्रोकली को नहीं पकाना है। तो अभी ब्रोकली मैंने निकाल ली है। सेम कढ़ाई में डाल देंगे फिर तीन से चार चम्मच तेल, उसमें आधी टेबल स्पून राई के दाने डालेंगे, आधे टेबल स्पून जीरा के दाने डालेंगे। अब मसाले क्रैकल हो गए। दो डाल लेंगे तेज़पत्ता, सूखी लाल मिर्च डाल लेंगे एक से दो, और एक टुकड़ा डालेंगे दालचीनी का और तीन से चार लौंग डाल लेंगे। अब यहाँ पर डाल देंगे चॉप किया हुआ प्याज और दो हरी मिर्च छोटे छोटे टुकड़ों में। एक बड़ा साइज़ का प्याज है या फिर छोटा प्याज है तो दो डाल लें। अभी चुटकी बराबर नमक डाल देंगे। इससे क्या होगा, प्याज हमारा जल्दी से भुन जाएगा, अच्छा सा कलर आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्याज लगभग भुन गया है। इसमें डाल देंगे हींग वन फोर्थ चम्मच अब अच्छे से चलाते हुए मसाले को भून ले जब तक कि प्याज अच्छे से ब्राउन ना हो जाए। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्याज ब्राउन हो गया है। अब डाल देंगे इसमें एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। आप चाहे तो इसमें बारीक कटी हुई अदरक लहसुन डाल सकते हैं। अब अदरक लहसुन भून गया है कुछ सेकंड के लिए। अब डाल देंगे इसमें टोमेटो प्यूरी। दो टमाटर लीजिए और उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके पीस ले, प्यूरी तैयार हो जाएगा। थोड़ी देर भूनने के बाद में जब टोमेटो प्यूरी की कलर चेंज हो जाए तब इसमें डाल देंगे मसाले। अब मसाले को मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें इस समय और मसाले को भून लें। अब मसाला भूनते हुए दो मिनट हो चुके हैं और पानी इसका सूख गया है तो थोड़ा सा इसमें पानी डाल लेंगे। अब पानी डालने के बाद में मिक्स करते हुए मसाले को फिर से एक बार भूनना है। अच्छे से मसाला जैसे हम हर सब्ज़ी के लिए भूनते हैं, वैसे बढ़िया से भूनना है। तेल सेपरेट हो जाए, इसमें से मसाले सूख करके एक जगह इकट्ठा हो जाए इस तरीके से, तब तक को मसाले को भूनते रहें। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बढ़िया सा मसाला भूज के हमारा तैयार हो गया है, गोलमोल एक जगह इकट्ठा हो गया है। अब इसमें डाल देंगे भुनी हुई सब्ज़ी और सब्ज़ी डालने के बाद में चला दे इसको, एक बार मिक्स कर ले। अभी सूखा सूखा है तो इसमें नमक और पानी की ज़रूरत है। नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि पहले से भी डाला हुआ है, और थोड़ा सा पानी डाल ले। अब सब्जी को चला देंगे, अच्छे से मसाले के अंदर मिक्स कर देंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं अब इसे बढ़िया सा सब्जी का कलर आ रहा है और मसाले के अंदर मिक्स करके सब्जी को भूनना है थोड़ी देर। अब इसे बहुत सारा पानी पकने के लिए नहीं डालना है। तो सब्जी को इस तरीके से अच्छे से मिक्स करें, इस पर ढक्कन लगा दे और एक से डेढ़ मिनट स्लो फ्लेम पर इसे भूनने दे। फिर ढक्कन हटाएँगे और फिर चलाएँगे, फिर एक बार ढक्कन लगाएँगे। दो तीन बार ऐसे कीजिए, बिल्कुल इस तरीके से सब्जी का कलर आ जाएगा। और आप देख सकते हैं जितना भी इसमें तेल था सब आउट हो चुका है और बहुत ही बढ़िया से भुन गया है। अब सब्जी के अंदर डाल देंगे पानी। मैंने एक कप पानी डाला है। सब्जी में ग्रेवी कितनी चाहिए उसके अनुसार हम इसमें पानी डाल लेंगे। रोटी पराठे के साथ सर्व करना है तो लटपटा चाहिए, चावल के साथ सर्व करते हैं तो थोड़ा सा ग्रेवी चाहिए। अब यहाँ पर डाले हैं एक चम्मच गरम मसाला और मसाला मिक्स कर देंगे और सब्जी के ऊपर ढक्कन लगा करके इसको लगभग छः से सात मिनट कुक होने दीजिए। गैस का फ्लेम स्लो रखिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं सब्जी हमारी तैयार हो चुकी है। आलू को एक बार दबा करके देख लीजिए। ब्रोकली कितना भी पका ले थोड़ा सा उसका डंठल जो है हार्ड रहता है, तो ब्रोकली का टेस्ट वैसे ही अच्छा लगता है। अब हरा धनिया डाल देंगे और सब्जी है हमारी तैयार। गर्मा गर्म चावल के साथ इसे परोसेंगे। आप रोटी पराठा के साथ भी इसे परोस सकते हैं। सब्जी बहुत ही टेस्टी बनी है और ब्रोकली में काफ़ी फाइबर होता है तो सब्जी हेल्दी भी है। आप इसे कम तेल मसाला डाल करके भी बनाएँ तो स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी सब्जी है। तो इस वीडियो को देखिएगा, ट्राई कीजिएगा, आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट ज़रूर दीजिएगा।